इन त्योहारों पर भूशन ज्वेलर्स लेकर आए हैं स्वरन सम्रीधी योजना जो 10 सितंबर से शुरू है तो खरीदारी करें और जीतें प्रथम पुरसकार भाई लाख के आभूशन साथ ही दोबई टूर सहित कुल 101 इनाम तो चले आएं आपके अपने नालागड में 15 अक्टूबर 2019 और आगामी 18 से 20 अक्टूबर तक नालागड में आयोजित किये जार हैं तिन दिवसिये रेड़क्रोश मेला आयोजन के दोरान भीविन गतिविदियों और कारकरमों के लिए गठित समीदियों की बैठक आज नालागड में आयोजित की गई इस बैठक के अधक्षता SDM नालागड प्रशांत देश्टा ने की बैठक में खेल, संस्क्रीति, कारकरम, कवी समेलन, सवास जांश शिबीर और कानुन ब्यवस्ता इतादि बिविन कारकरमों और गतिविदियों के लिए गठित समीदियों के परभारियों और सरकारी और ग प्रगति के बारे में चर्चा के, उब मंडल अधिकारी प्रशांत देश्टा ने बताया कि इस बार के जिलाइस्तरिये रेड क्रोश मेले को नालागड में पूर आयुजिती रेड क्रोश मेलों की अपयक्षा भेहतरिन करने के हर संभव प्रयास किये जा रहा है, SDM ने कहा कि मेला आयुजिन के दवरान शुरक्षा के दिरिष्टी से प्रशाशन सजग है, और मेले के दवरान आवस्यक अस्थानों पर CCTV कैमरे से निग्रानी की जाएगी, उन्होंने बताया कि पूलिस के जवान सधारन पहनाओं में शरार्ति और असमाजिक ततो पर पहन आयुजित करने जा रहे हैं 18 अक्टूबर से 20 अक्टूबर तक, इस मेले का स्तर या इस मेले मेजोगी स्पोर्ट्स अक्टिविटी, कल्च्रल अक्टिविटी जो गतवर्ष्वी थी, तो इस परियास किया गया है कि बच्चों की या स्कूल की पार्टिस्पेशन मैक्सिमम हो, सभी की involvement हो, सब इस प्रोसेस से जुड़े, सब Red Cross Society नालगर के साथ जुड़े, तो हमने जो कल्च्रल अक्टिविटीज हैं और स्पोर्ट्स अक्टिविटीज हैं, उसका दायरा इस साल काफी बढ़ाया है और इसको उचित तरीके से, इस तरह से हम इसको सारे प्रोसेस और हमारे जो भी management committee थे वो चाए official या non-official members थे, उनके साथ detailed and deliverational भी बातचित हुए और ये मेला अच्छी तरह से संपन हो, जैसे कि माननिया हमारे गवर्नर साहब इस मेले की opening करेंगे और तो सभी चीजों पर बातचित ही है और ये मेला हम कोशिच करेंगे ये अच्छी तरह से संबल हो